बिना स्कीप करें ये काहानी जरुर सुनिएगा और हमारे चैनल पर नए हो तो सस्क्राइब जरुर कीजिए केशोपूर गाउ में अधिकतर लोग खेती करने वाले थे पूरे गाउ में स्रिप दो ही कुवे थे जिन से लोगों को पानी मिलता था कुछ समय बाद गाउ का एक कुवा पूरी तरह सुख गया अब पूरे गाउ के लोग पानी की जरुरत के लिए एक ही कुवे पर निरवर थे दूसरे कुवे से पानी भरते भरते लोगों को लगा कि कुवे में कोई भूत रहता है जब गाव के किसान कुए से पानी भरते थे तो उन्हें अजिब सी आवाजी सुनाई देती थी खेती करने वाले पुरुशों की पत्निया तो डर के मारे कुए के पास तक नहीं जाती थी दीरे दीरे पुरे गाव में बात फेल गई कि कुवा भूतिया है अब रात के समय कोई भी कुए के पास नहीं जाता था इसी बीच गाओ का एक बच्चा कही खो गया काफी धुनने के बाद भी बच्चा जब नहीं मिला तो कुछ लोग कुए के पास बच्चे को देखने के लिए गए वहाँ पहुचे लोगों ने बच्चे को कुए के अंदर मरा हुआ पाया अब एक तो कुवे का पानी खराब हो गया और दूसरा बच्चा कैसे मरा इसको लेकर गाउ के सभी किसान परेशान हो गए थे सब ने एक दिन मिलकर नया कुवा खोदने की सोची कुछी दिनों में कुवा सब ने खोद लिया और उसमें पानी भी आने लगा अब पूरे गाउ के लोग नये कुवे से ही पानी भरते थे और भूतिया कुवे की तरफ जाना सबने बंद कर दिया था बड़े लोग तो समझदार थे इसलिए कुवे के आसपास नहीं जाते थे लेकिन बच्चे वहाँ अक्सर खेलने के लिए पहुँच जाते थे एक दिन चार-पाच बच्चे भूतिया कुवे के पास खेल रहे थे तबी एक बच्चा कुवे में गिर गया उसके चीकने की आवाद सुनकर पूरे गाउवले दोडते हुए भूतिया कुवे के पास पहुचे उन्होंने कुवे के अंदर देखा तो बच्चा मरा हुआ दिखा सबने उस बच्चे के साथ खेल रहे दुसरे बच्चों से पूछा आकिर क्या हुआ था बच्चोंने कहा वो खेलते खेलते पानी को देखने गया और अच्छानक कुवे में गिर पड़ा इस हदसी के बाद गाउवानों ने तुरंत एक तांत्रिक को जाकर बुलाया वहाँ पोचकर तांत्रिक ने बहुत सारे मंत्र पड़े जिसे सुनकर भूठ सबके सामने आ गया तांत्रिक ने अपनी विद्या का इस्तिमाल करके उस कुवे को छोड़ कर जाने के लिए कहा भूठ ने तांत्रिक की बात को मानने से इनकार कर दिया तांत्रिक ने पूचा तुम क्यों नहीं जाओगे यहां आकर बच्चे मर रहे हैं इसलिए तुम्हें जानाई होगा भूठ ने जवाब दिया इस कुवे में सालों से मेरा पूरा खंदन रहता आ रहा है मैं यहां से बिल्कुल नहीं जाओंगा इतना कहकर भूठ कुवे के अंदर चला गया अब तांत्रिक ने गाओ के लोगों से कहा इस कुवे के मुझ को ढग दो ऐसा करने से किसी तरह के हाथ से नहीं होंगे यह सुनती ही गाओ के मुक्या ने तुरंद काम शुरू करवा दिया दूसरे दिन कुवे के मुझ पर जाली डालकर पूरी तरह से रित और सिमेट से पक्का ढखन बना दिया और उसे ढग दिया गया अब सारे गाओ वाले खोशी-खोशी रहने लगे उस दिन के बात से गाओ में ऐसी किसी तरह के घटना नहीं हुई और भूतिया कोई के डर से लोग मुक्त हो गए हमारी ऐसी ही दूसरी कहाणिया सुनने के लिए स्क्रीन पे जो वीडियो दिक रहा है उसे क्लिक कीजे और डरावनी कहाणियों का मजा लीजे